नमस्कार, आपका स्वागत है BB News में। latest news update के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पुराने जमाने में राजा महाराजाओं द्वारा अपराधी की खाल खिंचवाकर भूसा भरवा दिया जाता था। इसके अनेक किस्से हैं, लेकिन अपनी तरह के अनोखे मामले में अमेरिका में एक खूंखार अपराधी की खाल से जूते बनवा लिए गए थे। वह अपराधी अपनी ताते जैसी नाक के लिए जाना जाता था। ये जूते और उसकी khapri म्यूजियम में रखे गए हैं। अमेरिका में 19वीं सदी के अंतिम दशकों में George Parrot नामक डकैत का बहुत खौफ था। ताते जैसी नाक के कारण उसे यह नाम मिला था। उसे Big Nose George भी कहा जाता था। जॉर्ज लुटेरा और डकैत था। उन दिनों सारा कारोबार कैश में होता था। अक्सर घोड़ा गाड़ियों में कैश भी होता था। जॉर्ज और उसके साथ रास्ते में इन्हें लूट लेते थे। 1878 में उन्होंने बड़ा हाथ मारने के बारे में सोचा और यूनियन पैसिफिक ट्रेन को लूटने की योजना बनाई। ट्रेन में एम्प्लॉय का वेतन ले जाया जा रहा था। जॉर्ज ने अपने साथियों के साथ व्योमिंग क्षेत्र में नदी के पास रेल की पटरियों के पेंच खोल दिए और ट्रेन का इंतजार करने लगे। उनका ख्याल था कि ट्रेन के पटरियों से उतरते ही वे माल लूट कर फरार हो जाएंगे, लेकिन एक कर्मचारी की सतर्कता से उनकी योजना पर पानी फिर गया। उसने जब पटरियां खुली देखी तो न सिर्फ ट्रेन चालक को पहले ही सावधान कर दिया, बल्कि पुलिस को भी बुला लिया। जॉर्ज और उसके साथ एल्क पहाड़ की तलहटी में रेटल स्नेक कैनियन में जाकर छुप गए। टू पुलिस अफसर उन्हें पकड़ने गए तो उन लोगों ने दोनों को गोली मार दी। यूनियन पैसिफिक रेलरोड ने George Parrot पर दस हजार डॉलर का इनाम रखा, जो उस जमाने में बहुत बड़ी रकम थी। बाद में इनाम बढ़ाकर बीस हजार डॉलर कर दिया गया। जॉर्ज और उसके साथ दो साल तक पकड़ में नहीं आए। फिर एक दिन वह मिनोटा की माइल्स सिटी स्थित एक बार में शराब पी रहा था। वहां वह अपने अपराधों के बारे में बढ़ चढ़कर बातें भी कर रहा था। लोगों ने पुलिस को खबर कर दी और उसे पकड़ लिया गया। Big Nose George पर मुकदमा चला और उसे फांसी की सजा सुनाई गई। उसे जेल में डाल दिया गया, लेकिन फांसी होने के 10 दिन पहले 22 मार्च 1881 को उसने जेल से भागने की कोशिश की। जॉर्ज ने जयला को घायल कर दिया, लेकिन घायल होने के बावजूद जयला ने अपनी वाइफ को पुकारा। तब उसकी वाइफ वहां उसकी सर्विस रिवॉल्वर लेकर पहुंची और उसके बल पर उसने जॉर्ज को वापस कालकोठरी में बंद कर दिया। जब पब्लिक को यह खबर लगी तो काफी लोग जेल पहुंच गए। उन्होंने जॉर्ज को बाहर निकाला और मार डाला।